हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है इंग्लिश में वो हमारा रहेगा नाउन। अब भाई नाउन एक तरह से जो हमने बचपन में पढ़ा, एक तरह से हिंदी मीडियम के बेस पे देखें तो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को क्या बोलते हैं, संज्ञा बोलते हैं। और इंग्लिश में a noun is the person, place और थिंग्स। तो जो हमने ये जो डेफिनेशन पढ़ी, ये डेफिनेशन एक तरह से आधी अधूरी डेफिनेशन है। अब कैसे, तो इसके लिए हम कुछ तीन वर्ड बोलते हैं, जैसे जोए, एटर्ड और एक होता है जैसे मान लिया मैंने सोरो। आया समझ में? अब ये ना तो पर्सन, प्लेस, थिंग्स कुछ भी नहीं है भाई। जोए एक तरह से खुशी और हेटर्ड नफरत और सोरो उधार ले लिया हमने। तो ये एक तरह से ना तो पर्सन, प्लेस ना थिंग्स किसी में काउंट नहीं हो रहे, फिर भी ये क्या, इनको हम क्या बोलते हैं एक तरह से, ये सब तीनों के तीनों किस में काउंट होते हैं, नाउन के अंदर काउंट होते हैं। क्लियर? यहाँ पर दिक्कत। इस बाद नाउन के अंदर जैसे देखते हैं इस तरीके से, जैसे मान लिया मैंने कुछ जो वस्तु होती है, थिंग्स वगैरह, तो कुछ को तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे टच कर सकते हैं, तो उनको तो हम उन टचिंग वर्ड के लिए अपन बोलते हैं टेंजिबल। जिनको हम टच नहीं कर सकते उन क्या हो जाए। अब जैसे मान लिया मैंने, मुझे इस ये मैं आपसे बोलता हूँ कि यार जैसे ये कोई जैसे पेन रख, मैं बोलता हूँ कि बोला दो। अब आप पूछोगे कि क्या, तो कहने का मतलब उसको नाम दिया जा रहा है ना कि यार पेन ला कर दो मुझे, आया समझ में? तो एक तरह से नाउन हमारा एक तरह से क्या होता है, किसी को आइडेंटिटी नेम दिया जाता है ना, तो वो उसी को बोलते हैं हम एक तरह से नाउन। आया समझ में? मतलब कहने का मतलब if we can name it, हम उसे नाम देते हैं, इसे ही बोलते हैं नाउन। क्लियर हो गया? अब हमने जो बचपन में जैसे देखा कि भाई नाउन के टाइप्स देखते हैं। अब नाउन के जो टाइप्स होते हैं वो कितने होते हैं, दो टाइप्स के नाउन होते हैं। सबसे फर्स्ट जो नाउन का टाइप होता है वो होता है काउंटेबल, और जिसके बाद में अनकाउंटेबल। ये हमने टाइप भी पढ़े थे ना। अब आप देख रहे होंगे कि भाई इसका मीनिंग क्या है, काउंटेबल मतलब काउंट करना, अनकाउंटेबल मतलब कि जो काउंट नहीं किए जाते। जैसे मैंने बोला आपसे एग्जांपल कि ये जैसे मान लो सोप और चॉकलेट, ये दो दिए एग्जाम्पल। अब भाई सोप को अभी आप काउंट कर सकते हो, चॉकलेट को भी आप काउंट कर सकते हो इजीली, कोई दिक्कत नहीं है। बट लेकिन ये कौन से नाउन नहीं है, काउंटेबल नाउन नहीं है, फिर भी ये कौन से अनकाउंटेबल। भाई काउंटेबल होने चाहिए पर अनकाउंटेबल है। तो कहने का मतलब यार मिस्टेक क्या हो गई, तो हमें एक कंसेप्ट ध्यान में रखना है कि जैसे माना मैंने कि हमारा ये क्या नाम है, ये पूरा ब्लैक बोर्ड है, ऐसे समझो ये क्या है हमारा ब्लैक बोर्ड। अब मैंने क्या किया, इस ब्लैक बोर्ड के क्या कर दिए, टुकड़े टुकड़े कर दिए। अब मैंने एक छोटा सा एक टुकड़ा उठा के बोला क्या ये ब्लैक बोर्ड है? तुम बोलेगे नहीं। जैसे इस पेन को देखो, इस पेन के मैंने छोटे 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 टुकड़े कर दिए और एक टुकड़ा उठा के बोला क्या ये पेन है? तुम बोलोगे नहीं। तो एक तरह से जब हमारा कोई भी फॉर्म हो वो अपना आइडेंटिटी लॉस कर देता है। क्या कर देता है? आइडेंटिटी लॉस कर देता है। तो उस तरीके नाउन को हम बोलते हैं काउंटेबल। क्लियर हो गया, आया समझ? अब काउंटेबल नाउन एक तरह से कैसे हो सकते हैं? प्लूरल भी हो सकते हैं और सिंगुलर भी हो सकते हैं। क्लियर? अब जैसे मैंने समझो कि यार कि जैसे ये सब्जी का एक टुकड़ा है, जैसे मान लिया सब्जी नहीं समझो चॉकलेट है, ठीक है। अब मैंने <clears throat> इस चॉकलेट के टुकड़े टुकड़े कर दिए और मैं एक छोटा सा टुकड़ा उठा के बोलता हूँ कि क्या ये चॉकलेट है? तो आप बोलोगे हाँ बिल्कुल चॉकलेट है। जैसे मैंने साबुन लिया, अब मैंने साबुन के छोटे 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 पीस लिए, तो टुकड़ा उठाता हूँ क्या ये साबुन है? बोलोगे हाँ। आइडेंटिटी को मेंटेन रखता है एक तरह से, मतलब कि फॉर्म एंड आइडेंटिटी मेंटेन। तो वो उनको किस में काउंट करेंगे? हमारे हो जाएंगे अनकाउंटेबल नाउन। मज़ा आएगा इसमें, काफ़ी क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कराऊंगा मैं आपको, ठीक है। अनकाउंटेबल नाउन इसके ये एक तरह से ओनली कैसा होता है, सिंगुलर। अब भाई इस वर्ड का इसका जो हम कुछ एग्जाम्पल लेके देखते हैं, ठीक है। तो मैं एग्जाम्पल जैसे मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन को देखो, the inflation is so high that a 100 rupee note can, मतलब inflation is so high that a 100 rupee note can't buy sufficient fruits and vegetables for the common. कहने का मतलब कि महंगाई इतनी बढ़ गई है कि 100 रुपये के नोट से हम फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खरीद नहीं सकते। अब इसमें आपको देखना है कि मिस्टेक्स क्या है। अब इसमें मिस्टेक्स क्या होगी, जैसे हमने ज़्यादातर मेन फोकस रखना है कि लास्ट में देखना है कि जैसे यहाँ पे लिख रखा है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स, बाकी का सब ठीक है। अब फ्रूट्स और वेजिटेबल को देखो आप, लास्ट में जाके ज़्यादा मेन फोकस रहना चाहिए लाइन में। लाइन का मतलब पता नहीं होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, लाइन का मतलब पता नहीं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे यहाँ देखो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल। अब भाई ये क्या है, फ्रूट्स को अपने एक एक टुकड़ा करते हैं, तो जैसे मान लिया आपने ये बनाना है, अब बनाना का मैंने एक टुकड़ा कर दिया, फिर आपसे पूछता हूँ कि क्या बनाना है, आप बोलोगे हाँ। तो एक तरह से अपनी इसने आइडेंटिटी लॉस नहीं की, और आइडेंटिटी जो लॉस नहीं करता है उनको हम क्या बोलते हैं, अनकाउंटेबल नाउन। और अनकाउंटेबल नाउन कैसे होते हैं हमारे, सिंगुलर। तो यहाँ पे ये क्या है, प्लूरल, तो ये एस यहाँ से हट जाएगा। तो ये मिस्टेक्स थी। बाकी का जैसे वेजिटेबल है, यदि यहाँ पे एस होता तो इसको भी एस हटाना पड़ता है, क्योंकि वेजिटेबल्स में किस में आते हैं, अनकाउंटेबल नाउन में आते हैं। क्लियर। इसके बाद हम देखते हैं, ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको। इसके बाद जो हमारा सेकंड टॉपिक आता है वो होता है आर्टिकल्स। क्लियर हो गया। अब भाई आर्टिकल्स एक तरह से किसके लिए जन्मे हैं, एक तरह से किसके लिए आए, नाउन के लिए आए। हम बोल सकते हैं एक तरह से आर्टिकल किस लिए जन्म लिए, नाउन के लिए। जैसे आर्टिकल्स में हम सबसे पहले हमने जो बचपन में पढ़ा, ए, एन और दी का यूज कैसे करते हैं, यही सब पढ़ते हैं अपन आर्टिकल्स में। जैसे इधर देखो ए एन दी मतलब इसको यूज कहाँ लेते हैं, इसका एक कंसेप्ट याद रखना, ये एक तरह से सिंगुलर और काउंटेबल नाउन में यूज लेते हैं। मैं एग्जांपल देके बताऊंगा आपको। जबकि दी इसका प्रयोग ले सकते हैं सिंगुलर, प्लूरल और काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन में यूज ले सकते हैं। क्लियर I समझ में? जैसे एग्जाम्पल देखो, जैसे मैंने बोला I bought phone. Second sentence जैसे मैंने एक और एग्जांपल लिया, जैसे मान लिया मैंने फोन is costly, ऐसे समझ के लो। क्लियर हो गया। अब इसमें देखो आप कि कहना क्या चाह रहा है। अब इसमें ये कहना चाह रहा है जैसे कि मैंने फ़ोन खरीदा और फ़ोन महंगा है, तो दोनों सेंटेंस हिंदी के बेसिस पे तो दोनों ही करेक्ट है ऐसे देखें तो। और यदि मैं एक तरह से इंग्लिश के बेस पे देखा हूँ इसको, ये इंग्लिश के बेस पे देखते हैं तो इसका फर्स्ट कंसेप्ट में ये गलत है एक तरह से, ये एक तरह से फर्स्ट रूल पे ही गलत है इंग्लिश के पे तो, क्योंकि रीजन क्या है, फोन एक कैसा है, सिंगुलर, कैसा सिंगुलर, और काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है। आप मान लो फोन को एक तरह से तोड़ दिया, क्या कर दिया, तोड़ दिया। अब एक टुकड़ा उठा के बोलोगे कि क्या ये फ़ोन है, आप बोलोगे नहीं, जो कि लॉस हो चुका उसकी आइडेंटिटी। तो जिसका लॉस हो चुका उसकी आइडेंटिटी, तो उसके लिए क्या लगाते हैं अपन, ए और एन। तो यहाँ पे ए आ जाएगा। क्लियर। उसी को तो हम बोलते हैं जिसका आइडेंटिटी लॉस हो चुका उसको तो बोलते हैं काउंटेबल एंड नाउन। जैसे फ़ोन, वापिस इसका भी आइडेंटिटी वही लॉस है, तो आइडेंटिटी लॉस है तो इनको क्या बोलते हैं अपन, वही काउंटेबल नाउन होते हैं। क्लियर हो गया। तो इसके लिए हम क्या लगा देंगे, ए। क्लियर। अब जैसे दी के लिए मैं बताता हूँ आपको, दी को समझाने से पहले अपन पहले एक छोटा सा देखो एक कुछ घटना सी देखते हैं। जैसे मान लिया ये बंदा है, क्लियर, ये एक तरह से चिंटू है, ठीक है। इसको ये दूसरा, ये भी एक बंदा है। ऐसे समझो ये चिंटू है, ये चिंटू का मास्टर है, ठीक है। अब मास्टर जी बोल रहे हैं उसको कि Chintu please solve a question from the sheet, ठीक, ये मास्टर ने बोल दिया। अब चिंटू इसको सोचेगा ना कि कौन सा क्वेश्चन करूँ, please solve a question from sheet. भाई उसके दिमाग में आ रहा है कि एक क्वेश्चन तो करना है, कौन सा करूँ। तो इसके दिमाग में क्या, दिमाग में तुरंत क्या दिमाग में आएगा कि which one, कौन सा करूँ सर, ये दिमाग में आएगा। जैसे ही जब भी इसके दिमाग में क्वेश्चन जनरेट हुआ तो इसी चीज़ को तो हम बोलते हैं क्या, इनडेफिनेट आर्टिकल्स। क्लियर हुआ? एक और ऐसे देखता हूँ, जैसे मैंने इसी सेंटेंस को चेंज करके बोला, जैसे मान लिया कि please solve the first question from the sheet. अभी अब चिंटू के मन में दिमाग में तुरंत समझ में आ गया कि भाई फर्स्ट क्वेश्चन करना है सीट का। अब फर्स्ट क्वेश्चन तो एक ही हो सकता है ना सीट में, तो तुरंत ये कोई क्वेश्चन का मतलब इसके दिमाग में कोई क्वेश्चन क्रिएट नहीं होगा और तुरंत फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व कर देगा। तो इसी को हम बोलते हैं डेफिनेट आर्टिकल्स।
और ये ध्यान रखना, जब क्वेश्चन दिमाग में क्रिएट नहीं होता तो उस जगह हम लेते हैं यूज दी, क्लियर। और जब क्वेश्चन क्रिएट होता है दिमाग में तो वहां पे लेते हैं ए और एन का यूज। ऐसे समझो, क्लियर हो गया। अब भाई आपके दिमाग में आ रहा होगा कि एक क्वेश्चन फॉर्मेट में आपको समझाया जाए कि क्वेश्चन कराया जाए आपको, तो देखते हैं एक के बाद एक क्वेश्चन। जैसे क्वेश्चन देखो, the selection committee find player of the team. Question क्या कहना चाह रहा है कि एक जो सिलेक्शन कमेटी फाइंड करती है कि प्लेयर ऑफ the team, यहाँ तक क्वेश्चन एक आया समझ में। दूसरा जो क्वेश्चन है, the selection committee find captain of the team. Third question है, the selection committee find captain of the teams. Clear हुआ? आपके सामने दे रखा है ये फिलअप, अब आपको कैसे सोल्व करना है देखो। अब मुझे ये बताओ, find player of the team, उसके दिमाग में ये तो आ रहा होगा कि टीम से एक प्लेयर को सिलेक्ट करना है। अब कौन से प्लेयर को, तो क्वेश्चन दिमाग में आ गया तो उसको a. Captain of the team, team का कैप्टन तो एक ही होता है, the. Captain of the teams, teams तो बहुत सारी हो सकती है ना, उसके भी अलग अलग कैप्टन हो सकते हैं। तुरंत क्या लगाओगे आप, ए भर दोगे। आया समझ में? जैसे इस क्वेश्चन को देखो, the car collided with the pole and driver was killed. Car collide हुई किससे, पोल से, और ड्राइवर मर गया। तो ड्राइवर और ड्राइवर एक ही होता है कार के अंदर, तो आप तुरंत क्या लगा दोगे, दी। डेफिनेट एक ही, only one. The car collided with the another car and driver was killed. अब कार कोलाइड हुई अनदर कार से और ड्राइवर मर गया। अब वो आपस में उनके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा है कि ड्राइवर कौन सा मरा, कौन सी कार का मरा, क्वेश्चन क्रिएट हो गया ना, तो आप तुरंत लगा दोगे क्लियर हो गया। और इसका एक और तरीका मैं बता देता हूँ आपको। हमेशा जैसे वन ऑफ मेनी ग्रुप तब यूज करना होता है ए, और ओनली वन तब यूज करना होता है दी। कैसे, जैसे देखो इधर इसको अप्लाई करते हैं। Selection committee find player of the team, team क्या है, एक तरह से हमारा ग्रुप है, उसमें से प्लेयर को सेलेक्ट करना है। अब किसी एक प्लेयर को सेलेक्ट करना है उसके दिमाग, तो किसी एक प्लेयर को सेलेक्ट करना है तो अब पता नहीं ना किसको करना है, तुरंत a. Captain of the team, captain एक ही होता है टीम का, ओनली वन, तो दी। क्लियर हो गया। Captain of the teams, teams क्या है, ग्रुप हो गया, अब उसमें से कैप्टन, तो ए। क्लियर हो गया। यहाँ पे देखो कार एक ही है, एक ही ड्राइवर, तो दी। और यहाँ पे दो दो कार है, मतलब ग्रुप्स में हो गए ना, तो हम क्या कर देंगे, ए।
मुझे लगता है दोनों ही कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे। तो thank you. हमारा यहाँ पे आर्टिकल टॉपिक भी ख़त्म होता हुआ है। इसके अलावा हम कुछ क्वेश्चन और प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो मैं बताता हूँ आपको। जैसे ए टॉक्ड टू मैन, ऐसे खाली छोड़ दिया, वो किसके बारे में बात कर रहा है? एक मैन के बारे में। अब नहीं पता ना किस मैन के बारे में बात कर रहा है, क्वेश्चन दिमाग में क्रिएट हो गया ना तुरंत है। I talked to man who topped the exam, जिस मतलब उस मैन के बारे में बात कर रहा है जिसने टॉप किया एग्जाम को। तो टॉप तो एक ही बंदा करता है ना, ओनली वन, तो the clear. I gave him money then I earn last year, जो मतलब कि वो ये कहना चाह रहा है कि मतलब कि उसने लास्ट ईयर में जो मतलब कि मनी दिए थे, मतलब उसको जो मनी दिए थे वो कब है, जो उसने लास्ट ईयर कमाए थे। बात कहना ये चाह रहा है। तो यहाँ पे ये इसको एक तरह से एक्सप्लेन कर रहा है ना, मतलब कि हमेशा ये ध्यान रखो कि उसको डिफाइंड करता है ना, जैसे I topped the exam, top किया, उन्होंने इसने क्या किया उस मैन के बारे में डिफाइंड कर दिया। अब जैसे उसने मैन मनी दिए थे तो उसके बारे में बता दिया, उसने डिफाइंड कर दिया एक तरह से इसको इस सेंटेंस के द्वारा। तो दी देखो कंफ्यूज नहीं होना। देखो I gave him the money then I earn last year, last year उसने जो मतलब कि उसको मनी दिए थे जो उसने लास्ट ईयर कमाए थे, तो भाई लास्ट ईयर तो एक ही बात करेगा, तो दी हो जाएगा, बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं। यदि आप कंसेप्ट नहीं समझ पा रहे, जैसे मान लिया आप उसको मतलब ये समझो ना कि यार उसको डिफाइंड कर रहा है एक तरह से, इसके बारे में बता रहा है, क्लियर। जैसे इस क्वेश्चन को देखो, one should never tell lie, always speak truth. अब भाई लाइस मतलब झूठ और यहाँ पे ट्रथ, इन दो वर्ड को देखो। अब इसमें देखो आप, जैसे उसने झूठ, तो हम जैसे कभी स्कूल जाते हैं और कभी मास्टर पूछता है लेट हो जाते हैं, तो हम दुनिया भर की झूठ बोल देते हैं, आए समझ में। जबकि ट्रुथ तो क्या होता है, एक होता है ना, यूनिक होता है, एक ही ट्रुथ होता है, तो उसको हम कर देते हैं तुरंत दी। जबकि झूठ बहुत सारी हो सकती है। ये भी RRB SO वगैरह में पूछा गया था। यहाँ पे इसके पहले जो एग्जाम क्वेश्चन कराए थे वो IBPS AFO का था, मार्केट वाला भी IBPS AFO में पूछा गया था। तो thank you. तो नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आपको बताना कि यार कैसा लगा सेशन, बड़ी मेहनत लगती है, तो एक लाइक एक कमेंट, ठीक।